प्रक्राणा संक्या के आधार पे लोग तंतर जिन्दा है संक्या के आधार पे लोग तंतर जिन्दा है संक्या की कमिक को देख कर रूपा सरमिंदा है बारतमा के सचे लाल लेकिन पांचवे दिन सदन का ये है हाल वेसे सारे दो सो बारतमा के है सदन लाल मैं माननी अध्यक्स मोदे बिंदू वार नहीं बोलकर सार गर्बित बात बोलने की कोशिश करूँगा क्योंकि जब बोलते बोलते तुड़ा वक्त देर से मिलता है तो जिस बिंदू पर हम तैयारी करते हैं हमारे कुछ माननी सद्दे से बोल देते हैं और मुझे इस बात को लेकर मैं चिंतिद रहता हूं कि बोली हुई बात को, कही हुई बात को दुबा ना कहे तो शायद हम सदन का समय जाया करते हैं। मैं थोड़ी सीख भूमी का बनाऊंगा। What is our life? What is the aim of our life? Don't worry, I am not graduate, but when I am going to speak, nobody believe about my education. I am only double E. Once I asked a gentleman, sir, what is your qualification? Then he told me, I am double MA. And after some time, he told me, sir, what is your qualification? Then I replied, don't worry, you are double MA and I am double E. He asked, what is the definition of double E? Sir, I didn't pass one time 11, so I tried second time. So, I am double MA, I am double EMU, there is no more difference. G1 kya hai? अभी तो सुरू आओं। जीवन क्या है? जीवन की मान्नेताए क्या है? जीवन जीने का आधार क्या है? राम और राज, एक मनुश्य का जीवन, राम और राज के आधार पर चलता है. कभी राम कोई किसी का, वो मारवाडी बोलना मना है नहीं यहां? किसी का राम अगर रूड जाता है, तो राज से आसाय रखी जाती है. कोशी स्कूरूँगा, मैं मानने अधिक्स मोदे, मैं एक अनुशाचित विदाएक हूँ. पांच दिन में पहले कभी नहीं बोलाओं, बीच में उठने वाले हमारा समय खराब कर देते हैं. या तो इनको पाबंद करो, या हमको भी बीच मोई बोलने के लिए रजा मंद करो. यहां भी जो अनुशाचित है, सच्छे और अच्छे हैं, उनका हक मारा जाता है. मैंने कभी जीवन में पुलिस ने मेरा चालान नहीं किया, बेल्ट रखता हूं, हेलमट रखता हूं. हम जुम्मेदार है, हमारी जुम्मेदार ये इशी से लोगों को पता लगता है, चाई सहर है, चाई गां हो, चाई सड़के हूं, हमें जुम्मेदार रहना चीए. राम के किये गए कारिये को हम मनुशे परभावित नहीं कर पाते हैं, राम के दिये गए परिणाम को भी हमें भुगदना पड़ता है, लेकिन लोगतंतर में कितनी महान विवस्ता है मनुशे के लिए, अगर राज हमारे अनुकूल नहीं है, राज जन हित के अनुकूल नहीं ह तो हम हमारे मता द्वारा, हमारे बोर्ड द्वारा राज को बदल देते हैं इसलिए लोगतंतर महान है जीवन की सार्थक्ता के बारे में मैंने लिखा है, सास्त्रों में दर्साया गया है दर्मों में दर्साया गया है जीवन शपल हो, सार्थक हो, स्वर्ग हो मैंने अभी माननी है मुख्यमंद्री जी नहीं है एक बार मैं 94 में उनिविशिटी में कह रहा था तो किसी बच्चे ने कहा नेता चोर होते हैं तो मैंने कहा इस तरह के जूटे चोर होते हैं मेरे गटकी मैं जानू या फिर मेरा रब जाने करें हमको चोर कहणे वाड़े खुद पागल तु मेरे मनं कि अभ जाने है मैं यह बात कहरा हूँ के मैंने सोelinजा के जीवन सार्त कैसे करें हम जाएं यहाँ सें तो स्वर्ग में कैसे जाएं स्वर्ग हमारे सास्ट्रों में दर्मों में दरशाया गया है मानने अध्यक्समोदे मैंने बहुत चिंतन किया साथ उसंत रिशी मुनी ग्यानी ज्यानी तपस भी और योगी और धनवान भी एक अच्छे और सच्छे राजनीतिगे के सामने बहुत छोटे कदगे लगते हैं एक सच्छा और अच्छा जनपरतिनीदी बगवान से बड़ा होता है देवताओं से बड़ा होता है एक अच्छे और सच्छे मुख्य मंतरी की वज़े से साथ करोड़ लोगों का बला होता है साथ करोड़ लोगों के हित की होज़ना बनाई जाती है मैं पैसे वाला हूँ किसी को दो रुपे से एकड़े में दे दूगा, किसी को ग्यान दे दूगा, किसी को पासन दे दूगा वेशे हम लोगों ने, हम मानने हैं विदाई को ने दिया ही दिया है, लिया क्या है आसवाधन दिया है विश्वास दिया है किशी ने कभी कभी जासा दिया है कभी ने किशी किशी ने दोगा दिया है अमने दिया है दिया लिया क्या जनता से तो मैं जो कह रहा हूं अगर स्वर G. में जाना है, जीवन को शफल बनाना है, मैं तो सच कह रहा हूं, मैं मैं जो कहूंगा, सच कहूंगा, क्यों मैंने पठटी क्या लिए, मैंने सपत लिए आप राजनिती के माद्यम से इस दुनिया में अच्छे करम करके स्वर्ग में जा सकते हैं राजनिती एक साधना है लोगतांतर के माद्यम से राजनिती साधना है अराधना है तपश्या है स्वर्ग का मार्ग यही है इसलिए मेरा मानना है कि हम जन्पर्दिनिती अपने आपको आपके उठने से हम गवरा जाते हैं हम विदान सभा की कारवाई देखने के बाद में मैं आज पांच में दिन बोल रहा हूं लाया तो बहुत था लेकिन थोड़ा मुखोल रहा हूं क्योंकि ये भी है मैं अनुसाचित हूँ आप ये कहोगे ने बेढ़ जा उससे पहले बेढ़ जाओंगा और मैं तो कहूँ आप तो खांका रह गरो मैं तो अगर किसी को खांची हो तो कर पहिया शांत रहे मैं ने यहां की कारवाई देखी है एक दूसरे पर दो सारा पड़ परजा तंत्र या लोग तंत्र में बहुत बड़ी कमी है वो ये है माननी अद्धिक्समोदे क्या हमने पार्टीों ने तय कर लिया कचाई कांग्रेश हो चाई बीजे पी हो अगर कोई अच्छा कारव ये करेगा तो भी अम उसके पक्समें नहीं बोलेंगे यह परजा तंत्र में जन हीत में नहीं है क्या कभी आप लोगों ने या कांग्रेस ने अच्छे काम नहीं किये क्या बीजे पी नहीं किये कभी नहीं निकलता इसका अर्थ यही है एक दूसरे पर दोस्त देते हैं जो आपने किया वही हमने किया जो हमने किया वही आपने किया जब भी मिला मोका खूब खाया खूब पिया जो आपने किया, वो हमने किया, कभी खाने के लिए हमने दाथ गिस लिए, कभी खाने के लिए हमने दाथ गिस लिए, कभी खाने के लिए आपने दाथ गिस लिए, इस दाथों की एक्सरसाइज में हमारे दाथ तो मजबूत हो गए, लेकिन गरीब नागरी और भी गरीबी से पिस लिए, ये जिवन का सार आरा है, जिवन मिले न मिले, मैं तो यहां तक कहता हूँ, हम सब को हम रहे न रहे, खुस्बू हमारी रहा करेगी, लोग कहें न कहें ये जमी तो कुछ कहा करेगी, जमी बोलती है आदमे के जाने के बाद, आदमे तो सिर्फ बोलता है आदमे के आने के बाद बाहर भी आएंगे पजड़ के जाने के बाद कभी हम भी याद आएंगे जमाने से जाने के बाद माने अद्धिस मोदे मैं सारांसी बोल देता हूँ सारी बोल देता हूँ मैंने कुछ लिखा है ए देश के नेताओं मत लुटो मेरे देश को ए देश के नेतों मत लूटो मेरे देश को मत बदनाम करो खादी के बेस को ए देश के नेतों बेवज़े किसी को सईध मत उने दो मेरी हंस्ती खेलती बेन बेटियों को मत रोने दो मैंने देखा है सईधों के कफन के सोधा करों को मैंने देखा है जिंदी लासों के मुर्दागरों को अब तो परदूशन पे अब तो दिन में भी दूएं से सटे पड़े हैं बड़े सहर हर खाने पीने की चीज में मिल रहा है जहर आदमी आदमी की जिंदगी का शोदा करने लगा है जिस दवाई से बचना है उसी से तो मरने लगा है बहुत बड़ा मेरे चोमवाले आने वाले भाई ने बहुत बड़ा प्रसन उठाया मानने अद्धिक्समों दे चाए गरीब हो चाए पेसे वाड़ा हूँ आप एक भी ऐसा खाद दे और पेपदार तो बता दीजिए जिसमें मिलावट नहीं हो हम इसके जुम्मेदार है कौन हम ही है आने वाड़ा वक्त जैसे कैंसर जे ट्रेने भरबर के आरी है डॉक्टर कहता है फल फुरूट खाओ सलाद खाओ अगर कोई नहीं मरने वड़ा है तो पांस दिन में मर जाएगा पीडिया हो जाएगा हर चीज में जहर दिया हुआ है इसका कारण क्या है इसका कारण ये है कि हम लोग लालच में उलजे हुए हैं हम दूसरे की जिंदगी की परवा नहीं कर रहे हैं मैंने ये भी लिखा है दो लाइने मानने अधिक्समोदे सरपंच, MLA, विदाइक और मंत्री इनकी परजातंतर में जरूरत क्या है जब सरकार के पेसे हमारी योजना के पेसे ठेकेदार और अपसर मिलके लगा लेंगे तो मैंने भी इसमें हमारी चर्चाए की है का हम उसको रोग थाम करें पाठ दर्शिता दिखाएं ये आइस्टा डालने में मकसते जिंदगी क्या है जरा गोर फरमाईए मिले फुरसत के दो पल तो खुद को खुद ही समझाईए बनाया मालिक ने इंसान तो इंसान तो रह जाईए उकूमत करो लोगों अपने हक पर पर हराम की तो मत खाईए बनाया मालिक ने इंसान तो इंसान तो रह जाईए मुझे खुशी हुई मानने मामारे मंत्री जी स्वास्ते मंत्री जी ने का बरिष्टाचार पर जीरो टोलरेंस वैसे तो इस पुस्तक में सारी समश्या का समाधान आ गया सुप्रिम कोट की कही वार दलील आई हाई कोट की आई का हिंदुस्तान में सबसे बड़ी समश्या की जड़ है बरिष्टाचार और इसमें आपने जीरो टोलरेंस बरिष्टाचार के बारे में लिखा है मैं मानने अध्यसमोदे समझने में मेरे आई नहीं आराम से मैंने दो वार पड़ा आत को दो वर उटके पढ़ आ, मैंने का यारे, टोलरेस बरिष्टाचार करने के लिए है या नहीं करने के लिए, ये मिरे समझ में नहीं ही, आप एक भी ऐसा विवाग बता दीजिए, जो सरकारी विवाग है, सरकारी उपकरम चल रहा है और उसमें बरिष्टाचार नहीं हो यह हम मुझे दुख है कि देखती हुई अंदे हैं हमें कौन जगाएगा जो जाग रहे हुँ अंदे हैं मैं यह कह रहा हूं मेरा बहुत बड़ा सुजाव है हम लोग राजस्तान को सो साल तक आगे विकास की और ले जा सकते हैं सिर्फ 200 लोग बश्टाचार की जिम्मेदारी किसकी है जब सीडियों से जाडू लगाते हैं तो उपर से लगाते हैं आज हम 200 विदायक प्रण कर लेवे का हम नखाएंगे नखाने देंगे इसके लिए मानने सदेश्यों में एक सुजाव भी देता हूं आप जब आप कोई ब्रिष्टाचार पर चर्चा हो या जांच हो जैसे मानने है कियों सदेश्य है में लेन का कि उसकी जांच तीन चार बार हो गई अरे तो ब्रिष्ट की जांच ब्रिष्टे करा हो कि नतिज़ा यह आईगा नई टेकनोलोजी है नई जमाना है ब्रिष्टा चार चाहे आरोप जेता पर लगे चाहे किसी अधिकारी पर तो मेरा यही सुझाव है दूसरा अब मैं समसीज में इतना ही बोलूँगा एतियासिक धरोहर इस मार्कों को रख रखाओ माननी अदिक्समोदे राजिस्तान में अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग मापुरूश हुए हैं लोग देवता हुए हैं उनकी गाताएं साय हैं जो हमारा विचार इस पर मैं एक करना चाहूंगा जैसे एतियासिक इसमार्क है किले हैं इसके साथ-साथ मेरा सुझाव है का हमारी संस्कर्टी और सब्बेता इसकी जिंदा रखने के लिए हमकोर राजस्तान के जेवपुर में बहुत बड़ा संग्राले बनाना चा बटन जिड़ी जै वो नहीं समझ पाएंगे ठीक इसी तरह हमारी खेती के काम आने वाले हले हलबानी ठीक इसी तरह लेगता लोक देवताओं के गाय वे जैसे बक्त शिरोमनी मीरांजी कर्मा भाई राना भाई एरे मैं तो दर्द दिवानी मेरो दर्द न जाने को बक्त शिरोमनी मीरां को दुनिया में जानते हैं ठीक कर्मा भाई हुई उसने अपने विश्वास से आत्मा से इस्वर को खीचड़ा खिलवाया आज जगनात पूरी में खीचड़ा का धोग लगया जाता है कर्मा हमारे मक्रा ने कीती कालवा की वो गायों ने कर्मा बेटी जात की वा ल्यावे गरभी वा ल्यावे बरतू बाट की तुझी मजी मनंदला लिखा लेखी चड़लो ठीक इसी तरह है और भी गोगा जी पाबुजी देवता ये हमारी पड़े रामदेजी की देवतागी दूसरा हमारी नागोर में एक देवता तेजा जी धूम मचाते ह आपको उस पर भी रिसर्च करना थी है क्या गाया है कैसे गाया है कितनी ताकसे हैं अगर बुरा नहीं माने तो एक लाइन सुना दूँ अर नागोरी तू सुरावो दर तीरा अवतारी वो सत्वंती तू रजावो अर लिलनरा अस्वारी हो इसमें कोई समझता भी नहीं है मैं भी एक लाइन जानता हूं पूरी रात लोग गाते रहते हैं लेकिन मैं ये आत्मा से दिल से कह रहा हूं आप से मेरा निवेदन है सुझाव है ये सारे लोग गीतों के शेत्र में हमारे राजस्तान में अलग-अलग शेत्र में अलग-अ पुरुष हुए गोगा जी रामदे जी इनके पड़गा इनका एक बड़ा संग्राले हो हमारे देने के जीवन में काम आने वाले वस्त हुएं जैसे कुड़्ची है चींप्यो है बाट की यह दिरेद खत्म हो जाएगी चूलो है यह कम से कम एक हजार ना मैं इसमें प्योश् इसमोदे टोलरेंस बरिष्टाचार पर अगर विचार हो जाएगा तो फिर राजस्तान में समश्या ही खत्म हो जाएगी लोग कहते हैं हमने इतना खर्च कर दिया हमने इतना बजड़ दिया यह नहीं कहते हमने खा कितना लिया है एक मानली है हमारे अज्यक्ष जी कह रहे करते हैं सोरी मंतरी जी पहले वाले कह रहे थे हमने इस्कूल बनाए इस सड़क बनाई अस्वतार बनाए तो मिनका हो सकता है इस जनता को देखो इसने कहीं ऐसे सड़क साब को मंतरी बना दिया रोकरे हमने सड़क बढ़ाई पेसे आपके थे लाए कितने हैं जिस दिन मैं तो ये का रहा हूँ ये जिवन दुबारा नहीं आएगा इसी जिवन में जो कुछ करना है कर लो हो सकता है मेरी बाते सुनकर कुछ मुझे पागल को सिद कर दे क्योंकि जो जमाने में ज़्यादा जो जिनकी आत्मियत कर कोई रोकर कोई रूला कर सब जमाने में पागल है अगर आपने यहां लूट लिया तो आगे लुटने वाड़े हैं यहां लुट गए तो फिर आगे आप हम आपस लुट लोगे या तो इस वर पर पूर्न विश्वाज हठा ले हम या आज तिक बन के जिएं नव सर आए अलब संकिक है मैं और मेरा भाई को छोड़ गए मेरे बेटी का नाव बिसमिल्ला है सबसे नजदीक दोस्त मेरा मुसलमान है फिर भी मैं कह रहा हूं एदेश के नेताओं एदेश के नेताओं मातर भूमी का ध्यान रखो उसी देश उसी का है जो मातर भूमी का प्यार करता है तो मैं अध्यक्स मोदें दूसरा किसानों के बारे में दो मिट बोलूं कितना बहुत ही एक महत्वपुर्ण मुद्दा है किसानों की समश्या का समाधान तब हो सकता है जब 200-300 बिगा जमीन लेर पांच आदमें की पांच आदमें की मिटिंग या कमेटी कटित हो जाती है आज हिंदुस्तान में दिरे दिरे किसान आप मैं तो किसान हो मैं मुझे पांच पे से मिले हुए गाड़ी-गाड़ी डंकी लाता हूं मैं तो तुलना करते हैं कि रूप जी किसान है मैं किसान कहां से हूँ मैं तो पत्र का व और बिजली के तार को बिना कनेक्शन जोड कर मोटर चला कि अपने बच्चों को पालता है इस देश को पालता है उसको चोर मत कहिए मानने अदेश मोड़े चूट कपट बेइमानी और मान सम्मान और आयासी के लिए अर्बो कमाने वारे लोग वो जूंटे हो सकते हैं वो बे सिजन दे दी जाईए उसको वेंटिलेटर पे लिटा दिया जाता है तो किसान अपने बच्चों को जिंदा रखने के लिए अगर तार जोड कर बिजली पेदा करता है तो चोर नहीं हो सकता बो तो अब जब आदिकारों का हनन होता है आदमी का तो मनुश्य खुद बजनों के बारे में हैं आप से आपने मुझे टाइम दिया और मैं आप से आसा रखता हूं अभी शुरूआत हुए मेरा होसला बढ़ाती रहना और मैं तो ये तो बार-बार कहूंगा कि जब ये साब दिख रहा है साब आप मेरे में फरक क्या है कल आप बेटे थे हम जिस स चीज को जोर से एकर कह रहे तो हम आज करें कहीं ये नूराकुष्टी की कारवाई न साबित हो जाए हमारी विदान सबाद मेच्षिक की सावित नहीं हो जाएं इसलिए मैं चाहता हूं ये सदन है राजिस्तान की जनतागा सब से बड़ा न्यायल है यहां राजिस्तान के स सबी लोगों का बविश्यत्य होता है इशीकासा के साथ में धन्यवाद खुश्मीर जिरिंग